अरे राधा बेटा, घर में मेहमान आए हैं, चाय बनाना। राधा पढ़ रही थी, उसे बहुत गुस्सा आया। उसकी मम्मी उसे पढ़ने नहीं देती। घर में कोई भी काम हो उसी से कराती है। कर भी क्या सकती थी? अगर मम्मी ने कहा है तो उठकर चाय तो बनानी होगी। उसने चाय बनाई, कुछ नाश्ता लगाया और मेहमानों को दे आई। बेटा मेहमान चले गए, यह सब चाय नाश्ते के बर्तन उठाकर किचन में रख और किचन की सफाई कर दो। राधा को बहुत गुस्सा आया। घर में भाभी भी है, लेकिन फिर भी घर का हर काम करने के लिए मम्मी उसी को कहती है। आखिर क्यों? चाहती क्या है मम्मी उससे? अब तो बहुत हो गया, अब तो भाभी भी हर काम उसी से कराती है। जब वह मना करती है तो कहती है, आखिर अगले घर जाकर भी तो यही सब करना है, तो यहाँ क्यों इतना नाटक कर रही हो? मम्मी जी भी तो तुम्ही से सब काम कराती है और जब मैं कह रही हूँ तो मना क्यों करती हो? भाभी के ऊपर गुस्सा तो आता है, पर माँ के डर से वे उनका कहा हर काम कर देती है। एक दिन सुबह से लेकर शाम तक जब राधा ने काम किया तो रात को उसने अपनी माँ से कहा, माँ आप हर काम मुझसे क्यों कराती हो? इतना काम मैं क्यों करूं? आखिर यह मेरे पापा का घर है, अपने पापा के घर पर कौन इतना काम करता है? तब माँ ने कहा कि जब तुम्हारी शादी हो जाएगी तब यह सब काम तुम्हें तुम्हारे बहुत काम आएंगे और अब तो जल्दी ही तुम्हारी शादी भी होने वाली है। तब राधा ने कहा, अभी तो मुझे यहाँ तो आराम कर लेने दो। घर में भाभी भी है और यह तो भाभी का ससुराल है ना, फिर भी वह कोई काम नहीं करती, दिन भर मजे से बिस्तर पर पड़ी रहती है, मुझ पर हुक्म चलाती है। आप उन्हें कुछ क्यों नहीं कहते? तब माँ ने कहा, बेटा वह अगले घर से आई है और तुम्हें फिर किसी और के घर जाना है। वह किसी की बेटी है और तुम मेरी बेटी हो। यह सुनकर राधा की आंखों में आंसू आ गए। उसने कहा, काश माँ मेरी सास भी आप ही की तरह हो, जो मुझे इतना प्यार दे जितना आप भाभी को देती हो। तब राधा की माँ ने कहा, बेटा सबको ऐसा ससुराल नहीं मिलता, इसलिए मैं तुम्हें हर काम करने के लिए कहती हूँ, ताकि जब तुम अगले घर जाओ तो तुम्हें किसी भी तरह की तकलीफ का सामना न करना पड़े। राधा को समझ आ चुका था कि क्यों उसकी माँ हर काम करने के लिए उसे ही कहती है और भाभी को हमेशा फ्री रखती है। लेकिन तब क्या होगा जब वह अपने ससुराल चली जाएगी, तब इस घर का काम कौन संभालेगा? पर भाभी की तो आदत ही नहीं है काम करने की, तब माँ को ही हर काम करने के लिए लगना पड़ेगा और अब उनकी इतनी उम्र भी नहीं है कि वह इतना काम कर सके। यह सोचते सोचते राधा को नींद आ गई। सुबह उठी और फिर से काम पर लग गई। उसकी तो आदत हो गई थी जी भर कर काम करने की। दिन भर काम करने पर भी उसे थकान महसूस नहीं होती थी। आखिर वह दिन भी आ गया जब राधा की शादी हो गई और वह अपने ससुराल चली गई। पर ससुराल बोलकर उसे कोई टेंशन न थी, क्योंकि उसने अपने काम से सबका दिल जीत लिया था।
इधर राधा के ससुराल जाने के बाद उसकी भाभी की हालत खराब थी। उन्हें तो काम न करने की आदत थी। राधा के जाने के बाद जब भी, जबकि माँ भी इतना काम नहीं कर पाती थी तो भाभी को दिन भर काम में लगना पड़ता था और वह थक जाती थी और हर पल राधा को याद करती रहती थी। तब उन्हें राधा की वैल्यू समझ में आई कि वह कितना काम करती थी और राधा की वजह से उन्हें कितना आराम था। इधर राधा की ज़िंदगी मज़े से चल रही थी। ससुराल में सभी उससे बहुत खुश थे। उसकी सास जो शुरू शुरू में उसे बहुत परेशान करती थी, अब उसने भी राधा को परेशान करना बंद कर दिया था और राधा को अपने पास बिठाकर कहती थी, बेटे इतना काम मत किया करो, तुम थक जाओगी। जिस पर राधा यही कहती थी, यह तो मेरा फ़र्ज़ है माँ जी। आज राधा की माँ ने उसे हर काम करना सिखाया तो वह अपने ससुराल में इसलिए एडजस्ट हो पाई। उसे किसी तरह की कोई तकलीफ़ का सामना नहीं करना पड़ा। उसने अपनी सास को भी अपनी माँ बना लिया। जबकि दूसरी तरफ उसकी भाभी ने ना अपने मायके में कभी कोई काम किया, न अपने ससुराल में, तो आज उनको हर काम में बहुत तकलीफ़ हो रही है। आशा करती हूँ मेरी आज की कहानी मेरे प्यारे से अजीब परिवार को पसंद आई होगी। अगर मेरी ये प्रस्तुति आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आप किस तरह की कहानियाँ सुनना पसंद करते हैं। आज का वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।